हेलो दोस्तों, आज हम बात करने जा रहे हैं हमारे पड़ोसी मित्र देश नेपाल के बारे में। हिमालय की गोद में बसा ये देश चाइना और इंडिया के बीच में पड़ता है। प्राकृतिक सुंदरता से भरा ये देश सबका चहीता है। नेपाल साउथ एशिया का सबसे पुराना देश माना जाता है। इस देश में 123 भाषा बोली जाती हैं और यहाँ 80 से भी ज़्यादा जाति के लोग रहते हैं। यही कारण है कि नेपाल में एक साल में 50 से ज़्यादा फेस्टिवल्स मनाए जाते हैं। नेपाल ही ऐसा देश है जहाँ एक साल में 100 दिन पब्लिक हॉलिडे दिया जाता है। नेपाल में कभी भी स्वतंत्रता दिवस नहीं मनाया जाता क्योंकि ये देश कभी किसी का गुलाम नहीं रहा। नेपाल ही एक ऐसा देश है जिसका झंडा चार कोने का नहीं है। नेपाल के झंडे में दो ट्रायंगल्स हैं। नेपाल में 60 परसेंट से ज़्यादा लोग हिंदू धर्म मानते हैं और बाकी जनता बुद्धिज्म, इस्लाम और क्रिश्चियनिटी मानते हैं। शांति के प्रतीक गौतम बुद्ध का जन्म नेपाल में हुआ था। उनका जन्म लुम्बिनी में हुआ था, जो कि नेपाल के साउथ में पड़ता है। नेपाल को बीर गोरखालियों का देश भी माना जाता है। नेपाल के गोरखा आज भी ब्रिटिश आर्मी और इंडियन आर्मी में अपना योगदान दे रहे हैं। एक बार हिटलर ने कहा था, अगर हमारे सेना में गोरखाली होते तो हम पूरी दुनिया को जीत लेते। दुनिया का सबसे ऊंचा माउंटेन माउंट एवरेस्ट नेपाल में पड़ता है। दस में से छह ऊंची चोटी नेपाल में ही पड़ती हैं। नेपाल में जून 2008 साल तक राज्य संस्था हुआ करता था, लेकिन 2008 ले आंदोलन के बाद नेपाल से राज्य संस्था हटाकर गणतंत्र का स्थापना किया गया। नेपाल एक लैंडलॉक कंट्री है, इसलिए इंपोर्ट और एक्सपोर्ट के लिए ये देश कोलकाता की बंदरगाह का इस्तेमाल करते हैं। नेपाल का कैपिटल काठमांडू है, जिसे सिटी ऑफ टेम्पल्स भी कहा जाता है। इस सिटी में सौ से भी ज़्यादा मंदिर हैं जो 700-800 साल पुराने हैं। नेपाल में सात वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स हैं। प्राकृतिक सुंदरता से भरा ये देश टूरिस्ट के लिए बेहद मशहूर है। Mustang, Manang, Tilicho lake, Mount Everest, Annapurna base camp, Pokhara, Lumbini और चितवान नेशनल पार्क नेपाल के मोस्ट पॉपुलर डेस्टिनेशंस हैं। हॉलीडे स्पेंड करने के लिए ये देश काफ़ी सस्ता माना जाता है। नेपाल अपना खुद का कैलेंडर फॉलो करता है। अभी नेपाल में 2073 साल चल रहा है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो Please Like, शेयर और Subscribe करें।